दोस्तों, देख रहे हो ना आज कि आपको सामने क्या दिखाई दे रहा है? हाँ, आपने सही पहचाना। आज मैं बनाऊंगी shimla mirch और आलू की सूखी सब्जी। बहुत ही डिलीशियस, बहुत ही टेस्टी सब्जी और बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन है ग्रीन और वाइट, ग्रीन shimla mirch और वाइट आलू। तो सबसे पहले मैंने कढ़ाई रखी है गैस पे और दो से तीन चम्मच मैंने ऑयल डाला है और सरसों का तेल डाला है मैंने। और उसके अंदर मैंने सबसे पहले बारीक कटा हुआ lahsun डाला है। lahsun के बाद मैंने एक हरी मिर्च और दो बारीक बारीक कटे हुए प्याज डाले और अब इनको अच्छे से हम भूनेंगे और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है भूनने की। हमारे प्याज थोड़े से हल्के ब्राउन हो जाने के बाद हम डालेंगे दूसरे मसाले, स्पाइसेस। और पहले सबसे पहले हम आलू फ्राई करेंगे। और दोस्तों, ये सब्ज़ी जो है मुझे सूखी सब्ज़ी बहुत ही पसंद है और चपाती के साथ खाओ, चाहे पराठे के साथ खाओ, चाहे दाल चावल और सब्जी सूखी हो साथ में, बहुत ही मज़ा आ जाता है खाने का। तो अब इसमें मैंने आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाला है और एक छोटी चम्मच मैंने लाल मिर्च पाउडर डाला है और स्वाद अनुसार नमक, जो कि मैंने सेंधा नमक यूज़ कर किया है। और अब डाले मैंने टमाटर, बारीक कटे हुए दो टमाटर डाले हैं। अब इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे और अच्छे से भूनेंगे इसको, अच्छा सा मसाला तैयार करेंगे जब तक कि टमाटर एकदम सॉफ्ट ना हो जाएं। लगातार चलाते रहेंगे और साथ में मैश करते रहेंगे कड़छी से टमाटरों को। बहुत ही टेस्टी सब्जी बनती है shimla mirch और आलू की। हमारे घर में तो सभी बहुत पसंद करते हैं। और सबसे एक ख़ास बात इसमें यह है कि shimla mirch को एकदम गलाना नहीं है, थोड़ा उसमें क्रंच रहना चाहिए, तभी मज़ा आता है, उसका कलर भी तभी बरकरार रहता है और थोड़ा क्रंची होती है और आलू एकदम फ्राइड हो जाए तो कहने ही क्या है, सब्ज़ी का बहुत ही मज़ा आता है। दोस्तों, अगर मेरा चैनल अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। अब मैंने इसके अंदर नमक डाल दिया है और काफ़ी हद तक हमारे टमाटर सॉफ्ट हो गए हैं। अब मैंने इसके अंदर कूटा हुआ धनिया एक चम्मच डाला है, dhaniya powder, और फिर से मैंने सारा मिक्स कर लिया और पाँच मिनट के लिए, चार से पाँच मिनट के लिए मैंने ढककर रखा था कढ़ाई को। और अब मैंने बारीक कटे हुए दो आलू डाल दिए हैं और इसको हम अच्छे से भूनेंगे। और इसके अंदर थोड़ी सी मैंने कसूरी मेथी डाली है। कसूरी मेथी का अरोमा बहुत ही अच्छा आता है।
और अब हमारे आलू काफ़ी गल चुके हैं। अब इसके अंदर मैंने shimla mirch कटी हुई डाल दी है। आप आलू और shimla mirch के टुकड़े आप अपनी पसंद से कर सकते हो, छोटे बड़े जैसे आपको अच्छे लगते हैं। आलू हमारे बहुत अच्छे से गल चुके हैं, फ्राई हो चुके हैं और shimla mirch डाल के अब हमने मिक्स कर लिए। अब इसको एक से दो मिनट तक ही पकाया, पकाना है और ये हमारी shimla mirch आलू की सब्ज़ी तैयार हो गई। अब हमने सर्व कर लिया है। तो दोस्तों फिर मिलते हैं एक नई सब्ज़ी, नई वीडियो के साथ।
Goodbye and take care.